स्वागत है आपके अपने YouTube channel India Study Learn में। जी हां, बिल्कुल आपने सही सुना, pradhan mantri jan dhan yojana का तीसरा किस्त का पैसा 5 जून से आना शुरू हो जाएगा, यानी कि कल से जो है मिलना शुरू हो जाएगा। वीडियो के अंत तक बने रहे, हम आपको प्रूफ के साथ बताएंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि आपको जल्दी से अपना खाता नंबर जो है मिला लेना है कि आपका जो पैसा है वो किस तारीख को आने वाला है। उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग वाले सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही पल पल की योजना की इंफॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए आपको फटाफट बताते हैं। जैसा कि आप लोग हिंदुस्तान न्यूज के अनुसार देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखा पा रहा हूं, यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया कि जनधन खाते में 5 जून से आएंगे पाँच सौ पाँच सौ रुपये, पैसे निकालने का ये है नियम। तो देख पा रहे हैं, यानी कि कल से जो है सभी जनधन खाताधारियों के खाते में पाँच सौ रुपए की जो तीसरी किस्त है जून महीने का, वो सभी जनधन खाताधारियों को 5 जून से जो है मिलना शुरू हो जाएगा। देख पा रहे हैं इस तरीके से साफ साफ बताया गया है और यहाँ पे मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, लॉकडाउन के बीच गरीबों को राशन कार्ड और आर्थिक मदद देने वाले प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का लाभ इस महीने में भी खाता धारकों को मिलेगा। एक पॉइंट सत्तर लाख करोड़ रुपए की प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत जो है बयालीस करोड़ गरीबों को तिरपन हजार दो सौ अड़तालीस करोड़ रुपए की वित्त सहायता जो है मिल चुकी है। यानी कि बजट जो है वो जारी कर दिया, यानी कि इस महीने का जून महीने का तीसरा किस्त का जो पैसा है वो सरकार जो देने वाली है वो बजट जो है जारी कर दी है और कल से जो आप लोगों के खाते में जो है पैसा आना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए pmjdy मतलब pradhan mantri jan dhan yojana के महिला खाता धारकों को पांच सौ रुपए के जून माह की किस्त बैंकों में भेजी जा रही है। इसको लेकर भारतीय संघ ने ट्वीट करके भी बताया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं इस तरीके से सुरक्षित रहे, मैं आपको दिखा पा रहा हूं। उन्होंने देखिए ट्वीट करके यहाँ पे देखिए साफ साफ कहा है, देख पा रहे हैं यहाँ पे देखिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत pmjdy के प्रधानमंत्री यहाँ देख पा रहे हैं महिला खाता धारकों को रुपए पांच सौ रुपए की जून माह की जो किस्त है तीसरी किस्त बैंकों में भेजी जा रही है। इस तरीके से देख पा रहे हैं ट्वीट करके बताया गया है। पैसे पूरी तरह सुरक्षित है, बैंकों में भीड़ से बचने के लिए नीचे समय सारणी जो है स्टेप्स यानी कि जो है बनाया गया, यानी कि किस तारीख को आपको किस दिन पैसा आने वाला है, यानी कि आप अपना जो है खाता नंबर मिला लीजिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ पे नोटिस भी जारी किया, मैं आपको नोटिस दिखा पा रहा हूँ। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं ये है जून महीने का तीसरा किस्त का नोटिस। इस नोटिस के अनुसार आप आसानी से अपने बैंक खाते का आखिरी नंबर से जान सकते हैं कि आपका जनधन वाला जो पैसा है वो किस तारीख को आपके खाते में आने वाला है। देख पा रहे हैं इस तरीके से सरकार जो है जून महीने का जो नोटिस है वो जारी कर दिया है। यहाँ पे मैं आपको दिख पा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए भुगतान जून 2020 के यहाँ ले दे, देख पा रहे हैं पाँच सौ रुपया, यानी भुगतान के जून महीने के लिए जो है पाँच सौ रुपये के लिए इस टाइप से जो है नोटिस जारी किया है। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे, यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया कि लाभार्थी द्वारा धनराशि निकासी के लिए अनुसूची, मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप जान सकते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया यदि आपके खाता संख्या के अंतिम अंक जीरो और वन है, देख पा रहे कब से पांच जून 2020 या 10 जून 2020 के बाद देख पा रहे हैं, बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं किसी भी दिन निकाला जा सकता है। यानी कि देख पा रहे हैं 5 जून से जो आपके खाते में जो है पांच सौ रुपए वाला जनधन का जो पैसा है वो आना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए बताइए, यदि आपका खाता का अंतिम संख्या 2 और 3 है, आपके अकाउंट नंबर का लास्ट जो डिजिट है 2 या 3 हो, तो 6 जून 2020 से जो है आपका पैसा जो है वो आना शुरू हो जाएगा और आप 6 जून के बाद जो है कभी भी निकाल सकते हैं। देख पा रहे हैं 10 जून 2020 के बाद जो है यहाँ देख पा रहे हैं किसी भी दिन निकाला जा सकता है। यहाँ पे साफ साफ देखिए बताया गया है। और यहाँ पे देखिए बताया गया है कि यदि आपके खाता संख्या का अंतिम अंक 4 या 5 है तो 8 जून को जो है आपके खाते में जो पैसा है वो आ जाएगा। और यदि आपके खाते का आखिरी संख्या 6 और 7 है लास्ट डिजिट, तो आपके खाते में जो है 9 जून को पैसा जो है आपके खाते में भेज दिया जाएगा। उनके बाद आप कभी भी निकाल सकते हैं। उनके बाद यहाँ पे बताया गया यदि आपके खाते का अंतिम अंक यानी कि खाता संख्या 8 और 9 है तो आपको 10 जून से जो है पैसा आपके खाते में डाल दिया जाएगा। उनके बाद आप जो है कभी भी अपने एटीएम से या बैंक जाके आप आसानी से जो है निकाल सकते हैं। सो इस तरीके से सरकार ने नोटिस के द्वारा भी यहाँ पे देख पा रहे दिया गया है। देख पा रहे हैं पाँच सौ रुपये की प्रतिमाह जो राशि सरकार ने जो वादा किया था 3 महीना देने का, अप्रैल में आ गया, मई में आ गया और जून का तीसरा किस्त का जो पैसा है वो कल से आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही किसी व्यक्ति का आता है हम आपको चैनल के माध्यम से जरूर सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। और कुछ लोग बोल रहे थे कि सर अगर हम जनधन वाला पैसा अपने खाते से नहीं निकालेंगे तो हमारा जो पैसा है सरकार वापस ले लेगी, तो ऐसी कोई भी बात नहीं है। इसलिए बोला जाता है कि ताकि बैंकों में भीड़ ना लगे, तो इन सब अफवाह में ना आए, आपका पैसा है आप आज निकालें या कल निकालें, आप कभी भी निकाल सकते हैं। तो ठीक है, इन सब अफवाह में ना रहे, आपका जो पैसा है वो कल से आना शुरू हो जाएगा। तो मुझे इस वीडियो में एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देना था। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।